Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में हम लोग देख रहे हैं paper number two that is Indian geography, और इसमें बेसिकली हम लोग डिस्कस कर रहे हैं एग्रीकल्चर geography. इस एग्रीकल्चर geography में हम लोगों ने कुछ बेसिक टर्म्स और स्टैटिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। फटाफट इसी को आगे कंटिन्यू करते हैं एंड uh, आज बात करने वाले हैं हम लोग फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के बारे में। तो फटाफट शुरू करते हैं। Let us start, let us complete, let us crack. But before that these are our contact details and these are other courses जहां पर एडवांस geography कोर्स या फिर geography optional टेस्ट सीरीज़ के लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं। इसके अलावा GS सेक्शन में आर्ट एंड कल्चर या फिर GS के टेस्ट सीरीज़ के लिए भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। For more details you can email on recognitionias@gmail.com. इसके अलावा देखिए एक और ई गुरुकुल प्रोग्राम लॉन्च हो गई है which is a pathway for final selection. तो जो भी लोग अपने प्रिपरेशन में किसी भी प्रकार के अगर प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, इशू फेस कर रहे हैं and you want to join the e Gurukul program, obviously you can. For that again details will be sent on recognitionias@gmail.com. फटाफट शुरू करते हैं एग्रीकल्चर का टॉपिक। तो we have discussed some of the topics of agriculture, जिसमें से बेसिकली जो हम लोगों ने डिस्कशन किया है वो एक स्टैटिक टॉपिक्स हैं। उसी तरीके का एक स्टैटिक टॉपिक ही हम लोग बात करेंगे आज फूड प्रोसेसिंग सेक्टर के बारे में, और फिर हम लोग आगे जो बचे हुए टॉपिक्स हैं उनके बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे, और जहां पर हमें कुछ कंटेम्प्रेरी अप्रोच और साथ ही साथ में हमें कुछ डायनामिक कंसेप्ट्स भी डिस्कस करने हैं। तो फटाफट शुरू करते हैं Agro-Processing Industries के बारे में।
तो हम लोगों ने जो लास्ट क्लास थी उसमें देखा था हम लोगों ने क्रॉपिंग पैटर्न के बारे में, क्रॉपिंग पैटर्न के बारे में। आज हम लोग की जो क्लास होगी उसमें हम लोग देखेंगे फूड प्रोसेसिंग के बारे में, फूड प्रोसेसिंग के बारे में, फूड प्रोसेसिंग क्या होती है, सप्लाई चेन क्या होती है, सप्लाई चेन, सप्लाई चेन क्या होती है, और हम लोग देखेंगे food safety and standard, food safety and standard act 2006 का। अब ये यहाँ पे हम लोग देखेंगे इसके प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं, प्रॉस्पेक्ट्स मतलब क्या फ्यूचर क्या है, इसमें चैलेंजेस क्या-क्या आ रहे हैं, चैलेंजेस क्या-क्या आ रहे हैं, और इसके हम लोग सॉल्यूशंस देखेंगे, हम लोग देखेंगे सॉल्यूशंस। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक फूड प्रोसेसिंग। तो अगर हम लोग फूड प्रोसेसिंग की बात करें, फूड प्रोसेसिंग, तो फूड प्रोसेसिंग के बारे में पहले तो ये जान लेते हैं फूड प्रोसेसिंग होती क्या है आखिर। फूड प्रोसेसिंग ये होती है, ये है प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर मतलब जो खाना बना रहा है, मतलब गेहूं कौन उगा रहा है, रोटी मतलब ये रोटी इन द सेंस की आपकी गेहूं कौन उगा रहा है, चावल कौन उगा रहा है, और अल्टीमेटली पहुंचे हमारे किचन में, कंज्यूमर के पास। अब यहाँ से यहाँ के बीच में एक बहुत बड़ा फैक्टर आता है, इसको बोलते हैं फूड प्रोसेसिंग Food processing unit, food processing unit एक ये बहुत बड़ा ही सेक्टर आता है फूड प्रोसेसिंग यूनिट का। अब ये फूड प्रोसेसिंग का मतलब ये होता है कि आपकी गेहूं से, मतलब, जो गेहूं की क्रॉप है, जो वीट क्रॉप है, वहां से आपकी वीट ग्रेन निकालना, मत, मतलब वीट क्रॉप से वीट ग्रेन निकालना, इसी को बोलते हैं आपकी फूड प्रोसेसिंग। अब ये फूड प्रोसेसिंग एक्चुअली दो टाइप की होती है, दो टाइप की होती है फूड प्रोसेसिंग। फूड प्रोसेसिंग की अगर हम लोग बात करें, ये दो तरीके की होती है, एक होती है हॉरिजॉन्टल और एक होती है वर्टिकल। एक होती है वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल क्या होती है? जैसे मान लीजिए आपने कोई एक प्रोडक्ट लिया, सपोज गन्ना, शुगर केन। इस शुगर गन्ने को आपने क्या किया, अलग अलग प्रोसेसिंग करके अलग अलग प्रोडक्ट निकाला, जैसे शुगर निकाला, उसके बाद आपने यहाँ से गुड़ वगैरह भी निकालते हैं, फिर यहाँ से मोलासेस निकाले, मोलासेस निकालने के बाद तो अलग अलग प्रोडक्ट से अलग अलग चीज़ें निकाल के आपने क्या किया, कंज्यूमर को प्रोवाइड कर दिया, कंज्यूमर को प्रोवाइड कर दिया, चाहे वो शुगर के फॉर्मेट में क्या हो, मोलासेस के फॉर्मेट में क्या हो, या फिर गुड़ के फॉर्मेट में किया हो। तो ये आपने अलग अलग तरीके से प्रोसेसिंग करके अलग अलग प्रोडक्ट निकाले, इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल फूड प्रोसेसिंग। लेकिन अगर हम लोग बात करें वर्टिकल की, वर्टिकल का मतलब ये बहुत सारे प्रोडक्ट, बहुत सारे प्रोडक्ट और इनकी फूड प्रोसेसिंग करके प्रोडक्ट देना, फाइनल प्रोडक्ट देना, फाइनल प्रोडक्ट देना, इसको बोलते हैं वर्टिकल <clears throat> प्रोसेसिंग। कई सारे आइटम को लेकर के आप क्या कर रहे हैं, सिंगल प्रोडक्ट बना रहे हैं। This is vertical food processing. तो इस तरीके की चीजें होती हैं। समझ में आ गया फूड प्रोसेसिंग क्या है। अगर फूड प्रोसेसिंग की हम लोग बात करें, ये जो इंडस्ट्री है, मतलब फूड प्रोसेसिंग की जो इंडस्ट्री है वो एक्चुअली एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री के बीच में लाई करती है। मतलब इन दोनों को लिंक करने का ये एक लिंकिंग, लिंकिंग एजेंट है, लिंकिंग एक लिंक है जो कि एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री को कनेक्ट करती है। मतलब प्राइमरी सेक्टर को, मतलब प्राइमरी सेक्टर को सेकेंडरी सेक्टर से जोड़ती है, सेकेंडरी सेक्टर से जोड़ती है। और इनफैक्ट ये जो फूड प्रोसेसिंग है, इसका फ्यूचर को देखते हुए, इसके ब्राइट फ्यूचर को देखते हुए इस, इसे बोला जाता है, इसे बोला जाता है सनराइज इंडस्ट्री। सनराइज्ड इंडस्ट्री है, मतलब उगते सूरज वाला ये इंडस्ट्री है, मतलब इसकी जो फ्यूचर है वो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है।
तो ये चीज़ थी आपकी फूड प्रोसेसिंग के बारे में। अगर हम लोग फूड प्रोसेसिंग के अगर हम लोग देखते हैं, जरा बेनिफिट के बारे में देखें, बेनिफिट्स क्या-क्या हो सकते हैं, तो एक तो नंबर वन, हमारे यहाँ जो नेट सोन एरिया है, नेट सोन एरिया है वो नो डाउट वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा है और इसके कारण से हमारी जो यील्ड आती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। लेकिन अगर हम लोग नेट सोन एरिया जो कि अब तो मैक्सिमम है उसको बढ़ा नहीं सकते, तो अब क्या कर सकते हैं, फूड प्रोसेसिंग कर सकते हैं। इस फूड प्रोसेसिंग के तहत आप क्या कर सकते हैं, एक्सपोर्ट को बढ़ा सकते हैं, भारत का डेवलपमेंट, इंडिया का डेवलपमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा हम लोग क्या हैं, जितनी भी आपकी कोर्स सीरियल है, कोर्स सीरियल मतलब मोटे अनाज, ज्वार, बाजरा, रागी, ये सब जितने भी तरीके की कोर्स सीरियल हैं, हम लोग उसमें टॉप फाइव में आते हैं। अब इस टॉप फाइव में आने के कारण हम लोग क्या कर सकते हैं, अच्छा खासा एक्सपोर्ट, किसके माध्यम से, ओट्स वगैरह बना बना करके। इसके अलावा शुगर केन, टोबैको, इन सब जगह पे हम लोग क्या हैं, टोबैको, इन सब जगह पे हम लोग क्या हैं, अगेन टॉप में आते हैं और इस वजह से अच्छा खासा एक्सपोर्ट, फूड प्रोसेसिंग करके एक्सपोर्ट। तो इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि हमारी जो इंडस्ट्री है वो बहुत ही ज़्यादा डेवलप कर सकती है through this products, agricultural products. इसके अलावा हमारी जो गवर्नमेंट है वो तरह-तरह के अट्रैक्शंस देती है। इस अट्रैक्शन के कारण फूड प्रोसेसिंग काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर में बढ़ सकता है, काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट कर सकता है। हमारे यहाँ चीप लेबर है, जनता बहुत ज़्यादा है, चीप लेबर है, सब लोग बैठे हुए हैं, सब लोग तो UPSC की तैयारी कर नहीं रहे हैं, तो जो चीप लेबर है ये अच्छा खासा अवेलेबल है इंडिया में। इसके अलावा, इसके अलावा एक बहुत ही ओपन मार्केट इंडिया में फैला हुआ है, बहुत ही ओपन मार्केट फैला हुआ है, इस वजह से बिजनेस के बहुत ही अच्छे प्रॉस्पेक्ट्स हैं फूड प्रोसेसिंग के क्षेत्र में। तो ये हम लोगों ने देखा फूड प्रोसेसिंग के क्या-क्या बेनिफिट हैं। लेकिन अगर वही हम लोग प्रॉब्लम या फिर चैलेंजेस को देखें, क्या-क्या चैलेंजेस हैं, तो चैलेंज में नंबर वन आती है इंफ्रास्ट्रक्चर की प्रॉब्लम। इंफ्रास्ट्रक्चर की प्रॉब्लम। अब इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या-क्या प्रॉब्लम है? नंबर वन ट्रांसपोर्ट। यहाँ पर क्या होता है, चीज़ों को प्रोक्योर करने में, इकट्ठा करने में यही जो है बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है प्रोक्योर करने में। इसके अलावा स्टोरेज की प्रॉब्लम है हमारे यहाँ। स्टोरेज ना होने के कारण ही क्या होता है, फूड प्रोडक्ट ख़राब हो जाते हैं, सड़ जाते हैं। इसके अलावा सेफ्टी, सेफ्टी मेजर्स, ये सेफ्टी मेजर्स हमारे यहाँ नहीं है, जानवर खा जा रहे हैं। और इसी सेफ्टी मेजर के कारण यूरोप से हमारे यहाँ का जो मैंगो होता है, कौन सा मैंगो, अल्फांजो, अल्फांजो जो मैंगो होता है ये भी वापस कर दिया गया था। रीजन क्या दिया गया था, फाइटोसैनिटरी मेजर, फाइटोसैनिटरी मेजर। अब ये फाइटोसैनिटरी मेजर क्या होती है? फाइटोसैनिटरी का मतलब होता है कि जो भी सेफ्टी स्टैंडर्ड फॉलो करना चाहिए, जो भी आ, मतलब क्लीनलीनेस फॉलो करना है, सफाई मेंटेन करनी है, वो इंडिया वालों ने नहीं किया है। और इनफैक्ट ये फाइटोसैनिटरी मेजर ऐसा है जो इंडिया नकारता भी नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे मन में बसा है, सही बात है, हो सकता है कि गंदगी किए होंगे, है ना। तो ये जो मन में बसी हुई चीज़ है ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रॉब्लम के कारण। इसके अलावा हमारे यहाँ जो लेबर है, जो लेबर है वो चीप तो है, लेकिन चीप इसीलिए है क्योंकि अनस्किल्ड है, अनस्किल्ड है। इसके अलावा हमारे यहाँ कोई भी educational institution, educational institution regarding this food processing बिल्कुल नहीं है। फूड प्रोसेसिंग को लेकर के कोई इंजीनियरिंग नहीं है। अब फूड प्रोसेसिंग के लिए इंजीनियरिंग नहीं है, क्या कभी R and D, research and development हो पाएगा क्या ढंग का? नहीं ना। तो कहीं ना कहीं हमारे यहाँ जो प्रॉब्लम है वो फाउंडेशन में ही लाइक करती है। तो ये जो फंडामेंटल प्रॉब्लम है यही गड़बड़ है। अगर हम लोग देखें इसके अलावा मार्केट, मार्केट को अगर देखें तो मार्केट की रेगुलेशन करनी चाहिए किसके द्वारा? गवर्नमेंट के द्वारा। गवर्नमेंट कोई इंटरेस्ट नहीं ले रही है, तो ये बहुत बड़ी दिक्कत हो जा रही है मार्केट को डेवलप करने में। इसके अलावा जो लोग फूड प्रोसेसिंग को लेकर के बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि चलो भाई फूड प्रोसेसिंग करेंगे, फूड प्रोसेसिंग में एंटरप्रेन्योरशिप करेंगे, उनके साथ क्या हो रहा है? गवर्नमेंट कह रही है दस तरह के लाइसेंस लो, दस तरह के लाइसेंस लो। अब फूड प्रोडक्ट है, एफ एस एस I से आकर के आपको बार बार चीज़ें क्लियर करानी पड़ेंगी, दस तरह के विंडो पे जा कर के आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा, दस तरह के विंडो पे जा कर के आपको क्लियरेंस लेना पड़ेगा, और वो भी दस तरह के ऐसे जिनका एक दूसरे के साथ कोई लिंक नहीं है। तो ये जो प्रॉब्लम है, ये जो लाइसेंसिंग प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा क्रिटिकल प्रॉब्लम है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं डेवलपमेंट को रोक देती है। इसके अलावा टेक्निकल नॉलेज ये बहुत कम है लोगों को, टेक्निकल नॉलेज बहुत कम है। टेक्निकल नॉलेज न होने के कारण से जो भी न्यू टेक्नोलॉजीज होती हैं उनका कोई आ, मतलब ही नहीं है, कहीं से कोई मतलब नहीं रह जाता है। लैब और लैंड के बीच में कोई रिलेशन ही नहीं है, सब एक दूसरे से मतलब नहीं रखते हैं। जो भी चीज़ें हो रही हैं पेटेंट कराने को लेकर के हो रही हैं, कोई भी ये सोच ही नहीं रहा है कि भाई ज़मीन पे आना चाहिए। जो एक्चुअल डेवलपमेंट है, जो एक्चुअल डेवलपमेंट करनी है वो करनी है बेसिकली लोगों के द्वारा, फूड प्रोसेसिंग लोगों के द्वारा। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इसके अलावा फाइनेंशियल प्रॉब्लम, ये बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम आती है फाइनेंशियल प्रॉब्लम, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारा हाथ वहीं पे रुकता है जहाँ पर फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाती है। एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है मिडिल मैन का। मिडिल मैन का ये मिडिल मैन क्या करते हैं, ये प्रोड्यूसर से, मतलब जो भी प्रोडक्ट प्रोड्यूसर बना रहा है उससे खरीदेंगे दस रुपये पे और फाइनल कंज्यूमर को पहुंचाएंगे सौ रुपये में। तो बीच में ये जो मिडिल मैन का कॉन्सेप्ट है ये बहुत बड़ा एक हर्डल है एक तरीके से, जो कि बहुत ही प्रॉब्लमेटिक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि क्या-क्या इनके प्रॉब्लम्स हैं, क्या-क्या चैलेंजेस हैं। तो ओवर रेगुलेशन, टेक्निकल, फाइनेंशियल, ये सब जितनी भी चीज़ें हैं वो हैं। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो रिसेंट में उभर के आई है, जीएसटी प्रॉब्लम। अब जीएसटी में ये चीज़ क्लियर ही नहीं हो रही है कि किस स्लैब में फूड प्रोसेसिंग को रखा गया है। अब जैसे यहाँ पर भी जीरो परसेंट, फाइव परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, अलग-अलग तरीके के स्लैबिंग हो रखी है। इस स्लैब में फूड प्रोसेसिंग कहाँ पे है पता नहीं, पता नहीं। और इस पता नहीं के कारण ही ना तो गवर्नमेंट पद कुछ कर पा रही है और ना ही आपके जो एंटरप्रेन्योर्स हैं जो फूड प्रोसेसिंग में इंडस्ट्री खोलना चाह रहे हैं उनको पता है। तो इस कारण से ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। अच्छा, अगर इसका सॉल्यूशन हम लेना चाहें, अगर हम लोग इसके सॉल्यूशन को देखें कि क्या-क्या सॉल्यूशन किए जा सकते हैं, तो सॉल्यूशन के लिए आप क्या कह सकते हैं? नंबर वन, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करिए। इस इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या, ट्रांसपोर्ट अच्छा खासा डेवलप होना चाहिए। ट्रांसपोर्ट के अलावा आपके रोड वगैरह, रोड, रेल और मेनली वाटरवेज, ये आपको सबसे इंपॉर्टेंट है डेवलप करना। वाटरवे, इन सबको डेवलप करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा स्टोरेज बनाना, क्योंकि भाई अल्टीमेटली दिक्कत तो वहीं आ रही है ना जब अरहर का दाम सौ रुपये किलो पे पहुंच जाता है। तो स्टोरेज को मेंटेन करेंगे, इससे क्या होगी, जो आपकी प्राइस है वो स्टेबल बनी रहेगी, प्राइस जो है वो स्टेबल बनी रहेगी। सेफ्टी नॉर्म को फॉलो किया जाए, सेफ्टी नॉर्म को फॉलो करिए। जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, जो इंटरनेशनल आपके स्टैंडर्ड टेस्ट हैं, उस स्टैंडर्ड टेस्ट को फॉलो करने के बाद आप एक्सपोर्ट करिए। अब यहाँ पे कोई भी आप पे क्वेश्चन नहीं करेगा regarding phyto sanitary measure, phytosanitary measure इसको लेकर के आप कोई भी आपसे क्वेश्चन नहीं करेगा क्योंकि आपने इंटरनेशनल टेस्ट फॉलो किया है। तो ये सारे तरीके हैं जहाँ पे इंटरनेशनल मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के आप चीज़ें सॉल्व कर सकते हैं। अगर हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, आपको क्या करना पड़ेगा, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन लगाना पड़ेगा। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, अब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जैसे क्या है, agricultural engineering, UPSC, IFOS, UPPCS, UP forest, हर जगह पे एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग जो है एज अ सब्जेक्ट रहती है, एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग। लेकिन क्या कभी आप लोगों ने एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग का एज अ इंस्टीट्यूट सुना है क्या?
बिल्कुल है, लेकिन बहुत ही कम है। मतलब मैं तो नहीं सुना था, लेकिन यह है कि आप जरा होमवर्क करिएगा, सर्च करिएगा, फर्स्ट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी कब और कहाँ खोली गई थी, एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी कब और कहाँ खोली गई है। अभी रिसेंट में एक जो है एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी खोली गई है, अब वो आप बताइएगा कहाँ खोली गई है, अब वो बताइएगा कहाँ खोली गई है, ठीक है। इसके अलावा आपके जितने भी मिडिल मैन की प्रॉब्लम है, मिडिल मैन की प्रॉब्लम ये तो काफ़ी हद तक सॉल्व हो गई है। गवर्नमेंट ने नए नए पोर्टल्स निकाले हैं, जैसे ई नाम, ग्राम, तो ये सब पोर्टल्स निकाले गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा, जहाँ पे मिडिल मैन का कॉन्सेप्ट अब धीरे धीरे ख़त्म करने की कोशिश की गई है। इसके अलावा लाइसेंसिंग प्रॉब्लम जो हम लोग देख रहे थे, लाइसेंसिंग प्रॉब्लम, अब इसमें क्या किया गया है, सरकार ने सिंगल विंडो क्लियरेंस के लिए काम करना शुरू कर दिया है। सिंगल विंडो क्लियरेंस, अब सिंगल विंडो क्लियरेंस में आप लोगों ने सुना होगा क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में। क्लाउड, क्लाउड कंप्यूटिंग, इस क्लाउड कंप्यूटिंग के थ्रू सारे कंप्यूटर को सर्वर से जोड़ करके सिंगल विंडो क्लियरेंस की व्यवस्था की जा रही है। आपको क्या करना पड़ेगा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को प्रमोट करना पड़ेगा ताकि जो भी चीज़ें हों वो आपकी चीज़ें हो जाए। लैंड को लैब के साथ सिंक में रखना पड़ेगा ताकि जो भी नई डेवलपमेंट आए वो अल्टीमेटली ग्राउंड रियलिटी तक पहुंचे। ओवर रेगुलेशन जो चीज़ बनी हुई है उसको आपको रिलेटिवली सॉल्व करना पड़ेगा। लो, जो आपके सेंट्रल और स्टेट के बीच में लॉ को लेकर के, नियम कानून को लेकर के प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना पड़ेगा। विदाउट उसके इन सब चीज़ों का ग्रोथ पॉसिबल नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं जहाँ पे एज अ सॉल्यूशन आप इन मतलब प्रपोज कर सकते हैं, चीज़ों को लिख सकते हैं, ठीक है। तो एक बार फटाफट जरा हम लोग अपना पीडीएफ देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। तो देखिए फूड प्रोसेसिंग ये हम लोगों ने देख ही लिया था, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दो तरीके के होते हैं, ये हम लोगों ने देख ही लिया था। आगे बढ़ते हैं, सप्लाई चेन। सप्लाई चेन में देखिए प्रोड्यूसर भाई साहब हैं, प्रोड्यूसर इधर है कंज्यूमर, ये बीच में आपकी फूड प्रोसेसिंग यूनिट है, फूड प्रोसेसिंग यूनिट है। इससे इसको लिंक करने के लिए इसका नाम दिया जाता है बैकवर्ड सप्लाई और यहाँ से बोला जाता है फॉरवर्ड सप्लाई। सनराइज इंडस्ट्री ये सब के बारे में देख ही लिया हम लोगों ने। आप इसको पीडीएफ को एक बार पढ़ जरूर लीजिएगा और मैक्सिमम चीज़ें तो वैसे मैंने कवर कर दी हैं। अच्छा, ये जो ब्राइट फ्यूचर की बात कर रहा है, कहता है कि वन बाई टेंथ जो है वो एग्रीकल्चरल लैंड वर्ल्ड का है और वन बाई फिफ्थ जो है वो इरिगेटेड है। तो इसके कारण से एक अच्छा खासा हमें प्रॉस्पेक्ट मिला हुआ है जो कि हम चीज़ों को आ, मतलब अपने फूड सेक्टर को काफ़ी ग्रो करा सकते हैं। अच्छा, कंट्रीब्यूशन के बारे में अगर पूछता है तो देखिए नाइन परसेंट जो है हमारा फूड प्रोसेसिंग, एक्चुअली वो मैन्युफैक्चरिंग का नाइन परसेंट हम लोग इस समय प्रोड्यूस कर रहे हैं। अब देखिए इसमें, इसमें 9% में क्या है, 41% अनऑर्गेनाइज्ड है। अच्छा ये बताइए फूड प्रोसेसिंग में अनऑर्गेनाइज्ड क्या मतलब है, अनऑर्गेनाइज्ड का क्या मतलब है? फूड प्रोसेसिंग क्या पापड़ या फिर जो अचार आती है फूड प्रोसेसिंग है, है ना, बिल्कुल। तो ये जो फूड प्रोसेसिंग है, पापड़ अचार, ये अनऑर्गेनाइज्ड ही है, ये अनऑर्गेनाइज्ड है। 25% आपका ऑर्गेनाइज्ड है। यहाँ पे ऑर्गेनाइज में आ जाएंगे अल्कोहल इंडस्ट्री। अल्कोहल किससे बनाया जाता है? Wheat and barley, maximum wheat and barley, wheat and barley. जो आपके स्मॉल सेक्टर इंडस्ट्रीज हैं, जो छोटे छोटे काम किए जाते हैं वो हैं, जैसे आपके बहुत सारे, जैसे च्यवनप्राश हो गई, या फिर आप जो भी, अ, जैम जली खाते हैं, वो सारा का सारा एक्चुअली फूड प्रोसेसिंग ही है। जो भी आप जैम जली खा रहे हैं, जैम जली खा रहे हैं, या फिर आप जो च्यवनप्राश खा रहे हैं, ये सारा कुछ जो है फूड प्रोसेसिंग ही है। पतंजलि, पतंजलि के हर एक प्रोडक्ट आपके, पतंजलि बाबा जी का, ये पतंजलि के हर एक प्रोडक्ट आपके फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड है। फूड के ही तो प्रोसेस को करके ये अल्टीमेटली एक नया प्रोडक्ट निकाल रहे हैं। तो ये है, ये जरा आप लोग याद रखिएगा, ये जो आपका <clears throat> डिस्ट्रीब्यूशन है इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं आपका यूज़ कर ही लेंगे। तो ये थी आपकी पूरी एरिया। अच्छा, ये सारा जो देखिए ऑब्जेक्टिव के बारे में लिखा हुआ है, मतलब, अ, जो फूड प्रोसेसिंग की मिनिस्ट्री है उनका ये ऑब्जेक्टिव है, this is the objective of food processing industry, जहाँ पर, अ, ये लेवल को इन्हेंस कर रहे हैं, <clears throat> ये वैल्यू एडिशन कर रहे हैं, इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन कर रहे हैं, फूड सेफ्टी और क्वालिटी मेज़र कर रहे हैं, कैपेसिटी बिल्डिंग कर रहे हैं। तो ये किसी भी तरीके से जो भी पॉसिबल है उसके थ्रू ये प्रमोशन का काम कर रहे हैं, फूड प्रोसेसिंग के प्रमोशन का काम कर रहे हैं। दो नोडल एजेंसी हैं, कौन-कौन? मपेडा और अपेडा। मपेडा और अपेडा। मपेडा मतलब मरीन प्रोडक्ट, अपेडा मतलब एग्रीकल्चरल, क्योंकि एग्रीकल्चर में दो चीज़ आती है, एक होती है लाइव स्टॉक और दूसरी होती है फार्मिंग। फार्मिंग तो ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर हैं, दोनों से ही फूड प्रोसेसिंग निकाली जाती है। अच्छा, फूड प्रोसेसिंग में जो अपना ये 9% इन मैन्युफैक्चरिंग का है, जो 9% पूरे मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर का है, यहाँ से करीब करीब 40% जो है वो आपकी मा-, अ, मरीन प्रोडक्ट्स निकलती हैं, मरीन प्रोडक्ट मेनली करीब करीब 20% आपका अराउंड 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 20% आपका ब्रिवरेजेस, वही अगेन अल्कोहल हो गई, नॉन अल्कोहलिक भी प्रोडक्ट, जैसे बहुत सारे आते हैं ना, सोडा वाटर आ जाती है, या फिर आपके, अ, रसना वगैरह आ गई, ये सब भी तो फूड प्रोडक्ट ही है।
अराउंड अराउंड इलेवन परसेंट जो है वो आपकी ग्रेन मिल्क होती है। जैसे आपकी आ, सुना होगा आप लोगों ने, जितने भी डायबिटीज़ के लोग होते हैं, डायबिटीज़ वाले लोग मोटे ग्रेन वाली बिस्किट्स खाते हैं, तो ये होती है आपकी प्रोसेसिंग। फाइव परसेंट आपके डेयरी प्रोडक्ट, जैसे मिल्क मिल्क पाउडर होता है ना, मिल्क पाउडर, ये मिल्क पाउडर वगैरह ये यहाँ से बनाया जाता है। या फिर इसके अलावा आपके बहुत सारे प्रोडक्ट, जैसे दूध से तो बहुत सारे प्रोडक्ट बन जाते हैं, कर्ड बनती है, मट्ठा बनती है और बहुत सारे बनते हैं ना, तो ये सारी चीज़ें आप <clears throat> milk powder के थ्रू निकालते हैं। और बचा हुआ जो साढ़े पच्चीस साढ़े चौबीस परसेंट है वो अदर्स में। देखिए इसमें मैं कहूँगा ना, ये ज़रा दो पोर्शन आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अराउंड अराउंड 45 टू 50 परसेंट जो है, जो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर है वो बेसिकली मरीन प्रोडक्ट या फिर आपके लाइव स्टॉक प्रोडक्ट पे ही निर्भर करती है। तो इस वजह से यहाँ पे आपने केवल फूड प्रोसेसिंग का ही इंपॉर्टेंस नहीं दिखाया, यहाँ पे आपने साथ ही साथ लाइव स्टॉक सेक्टर का भी, एनिमल हस्बेंड्री का, पशुपालन का भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिखा दिया आपने। <clears throat> तो ये ज़रा ध्यान रखिएगा। ये चैलेंजेस वगैरह है, हम लोगों ने देखा ही है, ट्रांसपोर्ट का, स्टोरेज का, प्रोक्योरमेंट, मिडिल मैन, ये सारा कुछ हम लोगों ने देख रखा है। एक बार इसको बस आप क्विक रिवीजन कर लीजिएगा चीज़ों को। <clears throat> अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट हम लोग जरा देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक ऑफ डिस्कशन हमारा है सप्लाई चेन का। सप्लाई चेन, सप्लाई चेन। अब ये सप्लाई चेन क्या होती है? सप्लाई चेन होती है प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक जिस भी तरीके से आपने प्रोडक्ट को पहुंचाया है, जिन जिन लोगों की मदद ली है, उन सारे बिजनेस एंटिटी का, उन सारे बिजनेस एंटिटी का चेन के management, chain management, chain management. ये जो चेन मैनेजमेंट है सप्लाई का, ये जो सप्लाई चेन आपने बनाया है, ये जो सप्लाई चेन आपने बनाया है, इस सप्लाई चेन का जो मैनेजमेंट है, इसी को बोलते हैं सप्लाई चेन मैनेजमेंट। अब देखिए क्यों होना चाहिए या फिर क्या इसके प्रॉस्पेक्ट हैं। इसमें क्या है, मान लीजिए ये आदमी है, ये कोई मजदूर है, दस ईंट जो है अपने खोपड़ी पे लग करके लेके जा रहा है। अब ये दिन भर में जो दस ईंट लेकर जा रहा है, दिन भर में कितनी ईंट टोटल ले जाएगा? बहुत होगा तो हजार, अरे सौ चक्कर लगा दिया मैंने इसका, सौ चक्कर इसने लगा लिए तो हजार। लेकिन अगर वही काम क्या करे, मैंने क्या किए, दस पंद्रह मजदूर लिए और मैंने उसको दस दस मीटर पे इस तरीके से खड़ा कर दिया। अब मैंने कहा कि एक काम करो, ये ईंट है, इसको लो, इसको देते जाओ, आगे की ओर फॉरवर्ड करते जाओगे। अब इससे ये बताइए, एक तो फ़ायदा क्या, टाइम कम लगा, दूसरा फ़ायदा क्या, ज़्यादा वर्क हुआ। जो वर्क है, जो हज़ार ईंट केवल जा सकती थी वो दो से तीन हज़ार ईंट गई। अब डबल टू ट्रिपल काम हो गया। पैसा देना पड़ रहा है लेकिन टाइम भी तो कम लगा, वैल्यू टाइम की होती है। तो ये वर्क जो आपने किया है वो तो आपने टू टू थ्री टाइम्स कर दिया है और साथ में आपका टाइम का जो कंज्यूम होना था वो कम हो गया। तो यही जो चीज़ होती है, यही जो चेन आपने बनाया, इसी को बोलते हैं सप्लाई चेन। सप्लाई चेन जितने लोग प्रोडक्शन से रिलेटेड होंगे, प्रोडक्शन इंजीनियर या फिर मैकेनिकल इंजीनियर, सब लोगों ने एक, अ, मतलब एक टॉपिक होता है इसमें, टॉपिक क्या है इन द सेंस एक पूरा, अ, सिलेबस ही होता है, उसको पढ़ना होता है सप्लाई चेन मैनेजमेंट का। अब जरा सप्लाई चेन के देख लेते हैं, what are the challenges, challenge क्या क्या है, चैलेंज या फिर प्रॉब्लम बोल लीजिए। तो सबसे पहले जो जो फूड प्रोसेसिंग की प्रॉब्लम थी, क्योंकि food processing is related with actually supply chain, तो जो आपकी फूड प्रोसेसिंग की जितने भी चैलेंजेस थे, चाहे वो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर वाले हों, इंफ्रास्ट्रक्चर में भी ट्रांसपोर्ट हो गया, स्टोरेज हो गया, सप्लाई मतलब, अ, सेफ्टी स्टैंडर्ड, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये सारे के सारे यहाँ पर भी एक चैलेंज बने हुए हैं। यहाँ पर एक चैलेंज जो आपको ऐड करना रहेगा वो चैलेंज रहेगा सिंक अमंग बिजनेस एंटिटी। सब लोग क्या करते हैं, ये मेरा काम नहीं है, ये उसका काम है, ये वाली जो भावना है, इसकी वजह से सबका नुकसान हो जाता है। इसके अलावा जो मिसमैनेजमेंट है, उसके अलावा इंटरमीडियरी, इंटरमीडियरीज, ये काफ़ी हद तक चीज़ों को ख़राब कर देते हैं। इसके वजह से क्या होता है कि जो आपकी, जो आपकी चीज़ें हैं वो गड़बड़ हो जाती हैं। इसके अलावा ओवर रेगुलेशन, ये सब हम लोगों ने देखा भी था, ओवर रेगुलेशन सेंटर और स्टेट के बीच में कि भाई कौन क्या लॉ बनाएगा, ये लॉ के कारण से ही कई बार क्या हो जाता है, चीज़ें मिसमैनेज हो जाती हैं, हार्मोनाइजेशन नहीं आ पाता है। इसके अलावा आपका मार्केट सेगमेंट, मार्केट में क्या अवेलेबिलिटी है, और बाकी जितने भी हम लोगों ने फूड प्रोसेसिंग के दौरान प्रॉब्लम्स देखे थे वो सारा कुछ प्रॉब्लम जो है यहाँ पर भी आ जाएगा। एज अ सॉल्यूशन क्या प्रपोज करना चाहेंगे आप? एज अ सॉल्यूशन जो भी सप्लाई चेन है उसको स्मूथ बनाना, स्मूथ बनाना, जो भी एंटिटी है उनको आपस में सिंक में रखना बहुत ज़रूरी है। अब सिंक में कब रहेंगे? जब ये सारे के सारे एक तो रिस्पॉन्सिबल रहेंगे और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट अट्रैक्शन जब तक नहीं रहेगा इनको किस चीज़ का, पैसे का, पैसे का, तब तक जो है कोई भी अपना हाथ पांव तो नहीं हिला रहा है। तो इस वजह से ये जो सिंक है बेसिकली ये सिंक रखना चाहिए based on, based on responsibility, बेस्ड ऑन रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो ये जो काम रखना होगा ये बहुत ज़रूरी होगा। बाकी सब चीज़ों के लिए सॉल्यूशन तो आप जो फूड इंडस्ट्री वाला देखे थे ना, फूड सेक्टर वाली, फूड इंडस्ट्री वाली, वो सारा कुछ यहाँ पर भी लगा सकते हैं। वो इक्वली, इक्वली मैं कहूँगा कि, अ, एप्लीकेबल रहेगा यहाँ पर भी, ठीक है। तो चलिए फिर यहाँ पर ज़रा एक बार फिर से पीडीएफ देख लेते हैं। सप्लाई चेन, बिजनेस एंटिटी, इनका मैनेजमेंट है basically, distribution, procurement, retailing, marketing, ये सब कुछ जो है वो यही है, सिर्फ, अ, जो आपकी चीज़ें हैं। अब देखिए यहाँ पे ये प्रॉब्लम्स वगैरह लिखे हुए हैं। प्रॉब्लम्स, ये प्रॉब्लम्स में क्या है, इनएडिक्वेट सप्लाई ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, आपकी सब ऑप्टिमल सप्लाई चेन, अच्छा एक minute, high level of independent unwarranted intermediary जो जो आ जाते हैं, उसके बाद आपकी गवर्नमेंट की जो दिक्कतें होती हैं, ओवरलैपिंग जुरिस्डिक्शन, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो उसके बाद इसके अलावा आपकी इनफैक्ट एक ट्रेनिंग वाला फेज जरा लिख लीजिएगा आप लोग। ट्रेनिंग, ट्रेनिंग जो होती है वो नहीं होती है, एजुकेशन नहीं ढंग की रहती है, इस वजह से जो स्किल है वो नहीं आ पाती है। तो एज ए सॉल्यूशन मैंने आप लोग को बता ही दिया। अब ये हमारा लास्ट टॉपिक है, food safety and standard, food safety and standard act. अब इसमें क्या था कि जैसे आप लोगों ने सुना होगा मैगी का केस, मैगी का केस जहां पर एफ एस ए आई के द्वारा प्रमाणित होना, मतलब एक इसका सर्टिफिकेट लेना होता है कि ये फूड प्रोडक्ट जो है वो, अ, सेफ है बाकी कंज्यूमर के लिए। तो ये फूड सेफ्टी एक्ट जो है ये 2006 में लाया गया था, this was under F S S A I. तो यहाँ पे फूड रेगुलेशन जो है इसमें बेसिकली एक काम ये किया गया कि जितने भी गवर्नमेंट के और यूनिट्स हैं वो अलग-अलग जो हैं, जो लाइसेंस राज वाली प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम को सॉल्व किया गया बाय सिंगल विंडो क्लियरेंस। यहाँ पे single window, single window clearance की बात कही गई, सिंगल विंडो क्लियरेंस की बात की गई। इसके अलावा इन, इनमें एक चीज़ और बोला गया, इनमें यह बोला गया कि आपकी एक अथॉरिटी रहेगी, food safety and standard authority, food safety and standard authority, सारा कुछ जो डीलिंग होगी वो इसके द्वारा की जाएगी। इसके एक चेयरमैन रहेंगे, इसमें मैक्सिमम 22 मेंबर रहेंगे। अब देखिए डिटेल में उतना जाने की ज़रूरत तो नहीं है, बट हाँ इन्होंने क्या-क्या किया है ये आपको पता होना चाहिए। ये क्या करेगा, जितने भी पैरामाउंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे आपकी कंज्यूमर का इंटरेस्ट, जितने भी फूड आइटम रहे उस फूड आइटम में पेस्टिसाइड ना हो, रेसिड्यू ना हो, मतलब जो वेटनरी रेसिड्यू है, यूरिया वगैरह, या आपके एंटीबायोटिक, ये जितनी भी चीज़ें, जितनी भी प्रॉब्लम, जितनी भी पॉल्यूटिंग एलिमेंट्स है, पॉल्यूटिंग एलिमेंट्स है, ये नहीं होने चाहिए, पॉल्यूटिंग एलिमेंट्स ये नहीं होने चाहिए। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड के द्वारा मेंटेन की गई, बताई गई। तो ये सारी चीज़ें थी आपकी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के बारे में। लास्ट में जाते जाते एक फूड, एक विज़न आया हुआ है, विज़न 2015, फूड सेफ्टी से related, food safety and standard या फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड। यहाँ पे इन्होंने एक दो तीन कई सारे टारगेट किए थे। जैसे एक टारगेट ये किया गया कि जो पेरिशेबल आइटम है उनकी प्रोसेसिंग को हमें 6% से बढ़ा करके 20% तक ले जाना है। इसके अलावा जो आप वैल्यू एडिशन कर रहे हैं, जो आज की डेट में अभी 20% कर रहे हैं, उसको बढ़ा करके 35% तक ले जाना है थ्रू रिसर्च एंड डेवलपमेंट। और लास्ट में जो हमारा फूड का ट्रेड है, जो इंटरनेशनल ट्रेड है, उसको बढ़ाना है डेढ़ परसेंट से टू परसेंट पे, थ्री परसेंट पे लेके जाना है। तो ये हमारे विज़न थ्री टू थाउजेंड फिफ्टीन है। फूड प्रोसेसिंग को लेते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तीन ऑब्जेक्टिव रखे हैं, तीन विज़न रखे हुए हैं। यहाँ पर एक है पेरिशेबल की प्रोसेसिंग को आपको 6 से 20% तक लेकर के जाना है, वैल्यू एडिशन जो है उसको 35% तक ले जाना है, और जो ग्लोबल ट्रेड है उसको 3% तक लेकर के जाना है। तो ये था हमारा food sector, food processing sector.
So this is all about today's lecture. और अगर कोई डाउट होता है आपको या फिर क्वेश्चन आंसर भेजना है तो you can obviously send on using these media sources. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.